Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस टाइम पर क्या करंट एनर्जीज है आपके पार्टनर की, आपके पर्सन की, tarot card से देखेंगे। सो डियर गाइस, ये जो रीडिंग है वो एक जनरल रीडिंग है और टाइमलेस है मेरी tarot card reading, तो आप इसको कभी भी देख सकते हैं। और अगर सडनली मेरी रीडिंग आपके सामने आ जाती है तो समझ लीजिए ये जो रीडिंग है वो आपके लिए है, इसीलिए आपके सामने आई। इसमें जो मैसेज है आपके पार्टनर का वो आप तक पहुंचना था एंड कुछ एंजल्स मैसेजेस हैं जो आप तक पहुंचने थे, शायद इसीलिए मेरी tarot card reading आपके सामने आई है। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। और अभी देख लेते हैं कि क्या है आपके पार्टनर की एनर्जीज। एंड इस रीडिंग को आप सभी लोग देख सकते हैं, जो भी लोग देखना चाहते हैं सभी के लिए है मेरी tarot card reading. एंड किसी भी रिलेशन के लिए, किसी भी रिलेशनशिप के लिए आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। ओके, फर्स्ट एनर्जीज बर्डन देख रहे हैं यहाँ पर जो एनर्जीज को अभी मैं देख रही हूँ जस्ट now, ऐसा लग रहा है इस एनर्जीज को देखकर कि आपके पार्टनर ने आपसे दूरियाँ बना ली हैं, जो कि चीज़ मैं देख रही हूँ, ठीक है। एंड आपके पर्सन जो हैं वो साइलेंस मोड पर आकर टिक गए हैं, साइलेंस हो चुके हैं, क्योंकि एनर्जीज यहाँ पर यही चीज़ को बोल रही है, क्योंकि वो इस टाइम पर बहुत ज़्यादा बर्डन फेस कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो शायद आपसे ना तो बात कर पा रहे हैं प्रॉपर तरीके से, ना कुछ कह पाते हैं आपसे। उनके मन में फीलिंग्स आपके लिए बहुत ज़्यादा मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। ऐसा लग रहा है कार्ड को देखकर जैसे कि आपके पास आना चाहते हैं एंड बहुत परेशानियों में नहीं हो जाता है जब इंसान मतलब एक ऐसी सिचुएशन में फंस जाता है जिसमें वो निकलना भी चाहे ना तो भी उसको लगता है कि मतलब क्या करूँ मैं, ऐसा बर्डन मेरे को यहाँ पर आपके पार्टनर का दिखाई दे रहा है। बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं इस टाइम पर। अब ये जो भी बर्डन है उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा बर्डन मुझे दिखाई दे रहा है, जिससे जिसकी वजह से वो आपको नज़रअंदाज कर रहे हैं, आपको इग्नोर कर रहे हैं। और बहुत दिनों से मुझे लग रहा है कि आप दोनों के बीच में कांटेक्ट नहीं हुआ है, तो बहुत ज़्यादा मिस भी कर रहे हैं। एंड उस बर्डन से बाहर तो एक्चुअल बिल्कुल आना चाहते हैं। मैं यहाँ पर बोलूँगी कि बर्डन से बहुत ज़्यादा बाहर आना चाहते हैं, लेकिन बर्डन से बाहर आ नहीं पा रहे हैं। सैजिटेरियस हो सकते हैं, लियो हो सकते हैं एंड एरीज की यहाँ पर एनर्जीज मेरे को दिख रही है। बर्डन बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है इनके ऊपर, ठीक है। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पर कुछ जिम्मेदारियाँ हैं इनकी शायद किसी के लिए, जिन चीज़ों से वो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। अब मे भी हो सकता है कुछ फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी जिम्मेदारियाँ होंगी। जिम्मेदारी उनकी आपके लिए भी मुझे दिखाई दे रही कि उन्होंने आपके साथ प्रॉमिसेस किया था, वादा किया था कि हम कभी नहीं भूलेंगे, कभी मैं पीछे नहीं होऊंगा, बैक स्टेप नहीं लूँगा, हमेशा आपका साथ दूंगा, फ्यूचर हमेशा आपके साथ ही देखूँगा।
है ना। लेकिन मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि जो पर्सन है ना वो खामोश हो चुके हैं, साइलेंस एकदम, ठीक है। अभी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है डियर गाइस आप दोनों का, जो दिख रहा है मुझे यहाँ पर। एंड लाख बोलना चाह रहे हो, आ, चाह रहे हो कि भाई आपस में बैठ के बात कर लें कि ये हमारा फ्यूचर है कि नहीं, फ्यूचर में आप आओगे कि नहीं, लेकिन वो तो खामोश हो चुके हैं, साइलेंस हो चुके हैं, कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, नज़रअंदाज कर रहे हैं। ये चीज़ें मुझे यहाँ पर, ऐसी एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है, जैसे कि पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा इस टाइम पर ओवरलोड स्ट्रेस या ओवरलोड टेंशन में है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर बड़ी दिखाई दे रही है आपके पार्टनर की। अब ये जो बर्डन मुझे इतना ज़्यादा अपनी तरफ बार बार मेरे को जो है ना, बार बार मैं मतलब इस बर्डन की तरफ ही मैं बार बार देख रही हूँ, ऐसा लग रहा है कि जो पार्टनर है ना वो अपनी लाइफ में फंसाव महसूस कर रहे हैं, ठीक है। और वो फंसाव उनको आ, वो खुद चाह रहे हैं कि ये जो बर्डन है ना थोड़ा कम हो, या फिर वो आपके लाइफ में लौट कर आए। क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आना चाह रहे हैं वो आपको, आपके पास बहुत ज़्यादा I think आपसे लव करते हैं, लेकिन परेशान भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा इनकी करियर वगैरह भी मुझे लग रहा है यहाँ पर सब डिस्टर्ब हो रहा होगा। फाइनेंशियल भी हो सकता है कि फाइनेंशियल सपोर्ट भी करना पड़ रहा है, जिसका बर्डन है, आ, जिन लोगों के आ, का बर्डन है इनके ऊपर। I think I think जो जो एनर्जीज मुझे मिल रही है मैं बताती जा रही हूँ आपको कि इनको फाइनेंशियल या फिर अगर फाइनेंशियल नहीं है तो करियर में इनको कुछ ग्रोथ जो है वो यहाँ पर रुकी हुई दिख रही है, करियर में प्रॉब्लम दिख रही है, आ, क्योंकि स्ट्रेस बहुत हो रहा है, ठीक है। एंड हेल्थ इशू भी मुझे लग रहा है कि इस टाइम पर हेल्थ इशू भी आ रहे होंगे। तो जब थक जाता है ना इंसान, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस कर रहे हैं इस टाइम पर, ये सोच रहे हैं कि कुछ बोझ हल्का हो तो वो आपसे बात करें और आपके पास आके बढ़ें अपनी लाइफ में। एक तो आपको पाना चाहते हैं। ओ my God, एक कार्ड और इतनी सारी एनर्जीज <laughs> मेरे को यहाँ पर नज़र आ रही है। भाई पॉजिटिव हो जाइएगा पहले तो, क्योंकि मेरे को लग रहा है कि पॉजिटिव होना बहुत ज़रूरी है इस टाइम पर, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी जिस कार्ड में आ रही है, मेरे को ना बार बार ध्यान जा रहा है, मैं इस कार्ड की तरफ देखना बंद कर रही हूँ अभी, नहीं तो मेरा तो मुझे लग रहा है कि आज मुझे इसी कार्ड से रीडिंग का। ओ my God, देखिए अगेन ब्लॉक, ब्लॉक किया है क्या आपके पार्टनर ने आपको, ब्लॉक कम्युनिकेशन है। मतलब ये कार्ड जो है ना वो इस चीज़ के बारे में बता रहा है। सेकंड कार्ड भी इसी से रिलेटेड आ गया भाई कि हाँ बिल्कुल ठीक है, ये कार्ड की एनर्जीज राइट है, ये बताने के लिए आ गया है कि ब्लॉक हो चुके हो आप, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में इस टाइम पर साइलेंस हो चुके हैं। I think आप बात करना चाह रहे हो, मुझे लग रहा है इनसे, लेकिन ये बात कर नहीं रहे हैं आपसे, जवाब नहीं दे रहे हैं, आंसर नहीं दे रहे, और आंसर दे भी रहे हैं ना तो ऐसा आंसर दे रहे हैं कि आपका जो हार्ट ना ब्रेक हो रहा होगा, दिल टूट रहा होगा, समझ नहीं आ रहा, क्लैरिटी नहीं मिल रही है। ओके, पेशेंस का अगेन कार्ड आया है, देखिए पेशेंस का कि भाई थोड़ा सा पेशेंस रखें, क्योंकि इस टाइम पर बहुत चीज़ें उलझ गई हैं आप दोनों के बीच में, जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ tarot card में। तो पेशेंस रखने को बोला है तो प्लीज़ पेशेंस रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो मुझे दिख रहा है कि जो उनकी खामोशी है या जो साइलेंस कम्युनिकेशन हो गया है वो टूटेगा ज़रूर, क्योंकि आपके पास ही आएंगे ये। इनकी एनर्जीज तो मुझे दिख रही है कि देखो ये जो ये जो कार्ड की एनर्जीज आ रही है ना, जिसके पास भी इस समय है ये, चाहे फैमिली हो चाहे थर्ड पार्टी हो, कोई भी हो, लेकिन यहाँ पर देखो हैप्पी नहीं है आपके पर्सन की एनर्जीज दिख रही है, हैप्पी नहीं फील कर रहा है। जब इंसान हैप्पी ही नहीं जिसके साथ फील कर रहा है तो उसके साथ लॉन्ग टर्म रिलेशन नहीं हो सकता, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ तो समझने वाली है कि कम कहीं ना कहीं कम बैक होंगे। तो सबसे पहले तो आप इस चीज़ के लिए पॉजिटिव हो जाए ताकि अब कार्ड कुछ पॉजिटिव आ जाए भाई, है ना। So please okay, guilt guilt guilt, क्यों गिल्ट आ रहा है? गिल्ट की एनर्जीज भी यहाँ पर आ रही है, जो कि मुझे यहाँ पर इस चीज़ को बता रही है कि या तो आ, ये जो गिल्ट है या तो आपका है कि कुछ ऐसी चीज़ें आपकी तरफ से कुछ डिस्टर्बिंग, क्योंकि जनरल रीडिंग है ना, इसलिए कुछ एनर्जीज ऐसी आ रही हैं कि या तो आपकी तरफ से कुछ ऐसी चीज़ें हो गई हैं जो आज आपको अफसोस हो रहा है कि नहीं भाई थोड़ा सा आ, मुझे नहीं करना चाहिए था, लाइक जैसे गुस्सा आपने कर दिया या कुछ भी चीज़ आपसे कोई भी बात ऐसी हो गई जो उनको हर्ट कर गई, जिसकी वजह से भी शायद कम्युनिकेशन आपका ब्लॉक हो गया है, ठीक है। एंड उनका भी गिल्ट आ रहा है, दोनों ही क्या है, दोनों की ही एनर्जीज यहाँ पर आ रही है, क्योंकि उनकी जो एनर्जीज आ रही है उनकी तरफ से भी गिल्ट मैं देख रही हूँ। अच्छा, उनको जो गिल्ट आ रहा है वो यहाँ पर क्या आ रहा है मैं आपको बताना चाहूँगी, क्योंकि उनकी जो एनर्जीज आ रही है उसके अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लग रहा है कि वो इस चीज़ को, पहली चीज़ तो वो इस चीज़ को जान रहे हैं कि आप इस समय बहुत परेशान हैं, स्ट्रेस में हैं, आप आप उनसे बात करना चाहते हैं, क्योंकि भाई उनकी ज़िम्मेदारी है आप, क्योंकि यहाँ पर दिख रहा है क्योंकि उन्होंने आपके साथ प्रॉमिस किया था कि भाई मैं तुम्हें बीच में से छोड़कर कभी नहीं जाऊंगा, ऐसी मुझे एनर्जीज आ रही है। और आज उन्होंने वही चीज़ हो गई कि भाई जो प्रॉमिस कर रहा है कि हाँ लॉन्ग लाइफ हम साथ में रहेंगे, ठीक है, वो सडनली बीच में से चला जाए तो कहीं ना कहीं ये चीज़ का गिल्ट तो उनको है ना, वो चीज़ को अंडरस्टैंड वो कर रहे हैं ना कि आप उनके बिना अधूरे हैं, राइट। और इस चीज़ का भी थोड़ा भार हो सकता है, क्योंकि बर्डन जो एनर्जीज आ रही है ना, इस चीज़ का ही भार हो रहा हो सकता है कि इस चीज़ का ही भार है, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज अब खुलती जा रही है ना, <clears throat> define करती जा रही हूँ जैसे जैसे कार्ड्स आ रहे हैं, ये जो भार है वो इस चीज़ का ही भार हो सकता है कि इतने वादे किए, इतने प्रॉमिस किए, इतना लॉन्ग टाइम तक आप एक दूसरे के साथ रहे, लेकिन अब सडनली वो आपकी लाइफ से चले गए, तो इस चीज़ का तो पता उनको भी है ना, <clears throat> इस चीज़ को तो वो भी समझ रहे हैं ना, तो एक ये भी उनको लग रहा है कि मतलब ये गलत किया उन्होंने।
तो यहाँ पर ये भी एनर्जीज आ रही है क्योंकि गिल्ट है और गिल्ट ज़बरदस्त हो रहा है उनको, आपके पर्सन को, क्योंकि जब कोई भी आ, आ, इंसान, ठीक है, आप हो, हम हो या कोई भी हो, अगर सामने वाला बंदा बहुत अच्छा कर रहा है, ठीक है, और लॉयल है अपनी तरफ से बिल्कुल, और अगर उसके बाद भी कोई उसको रिवर्स वही लॉयल्टी वापस ना करने की जगह कुछ भी चीज़ें या कोई भी बर्डन हो, कोई भी समस्या हो, उसकी जगह रिटर्न क्या कर रहा है उसको चीटिंग या रिटर्न क्या कर रहा है वो चीज़ें जिसकी वजह से वो और अपसेट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं समझ तो आती है ना वो चीज़। तो यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर की दिख रही है कि उनको गिल्ट हो रहा है क्योंकि वो अब इस समय एक ही बात को सोच के बैठे हुए हैं, उनको लग रहा है कि मतलब आ, वो आपसे रूड हुए या फिर उन्होंने सडनली आपका साथ छोड़ दिया, तो इस चीज़ से उन्हें पछतावा बहुत हो रहा है और बहुत पछता रहे हैं वो। आपकी ज़िंदगी से अगर वो गए हैं, मूव ऑन कर चुके हैं या कोई थर्ड पर्सन की लाइफ में आ चुका है, तो ये जो पार्टनर है बहुत पछता रहे हैं इस टाइम पर, ठीक है। और आगे की भी एनर्जीज आ रही है कि अगर वो इस टाइम पर रुक जाते हैं और वापस ही से आपसे बात कर लेते हैं तो ठीक है, वरना उन्हें आगे ही पछताना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर गिल्ट तो उनको होता ही रहेगा अगर जब तक वो नहीं मिलेंगे। तीसरी चीज़ यहाँ पर एनर्जीज आ रही है कि जो उनका मन है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई, ये थ्री कार्ड्स मैंने कर दिए पूरे क्लियर, अब इन दोनों की बारी है, राइट। अब यहाँ पर मैं क्या देख रही हूँ कि उनकी जो एनर्जीज मुझे दिख रही है, उनके मन की बियॉन्ड इल्यूजन, मतलब उनके मन की जो बात एनर्जीज आ रही है, जो वो सोच रहे हैं, वो यहाँ पर ये सोच रहे हैं कि भाई अब आपका और उनका जो साथ है जो इस टाइम पर डिस्टर्ब हो चुका है, उसको प्रॉपर रिलेशन में अब जाना चाहिए उनको, ठीक है। आपसे माफ़ी मांगनी पड़े या फिर आपसे कुछ भी कहना पड़े, आपका साथ देना पड़े या फिर थर्ड पर्सन के रिलेशन से निकलना निकलना पड़े, लेकिन अब उनको लग रहा है कि अब वो आपका प्रॉपर साथ देंगे, ठीक है। जो चीज़ें हुई सो हुई, अब वो अपनी खामोशी तोड़ेंगे और प्रॉपर तरीके से आपके साथ हर बात शेयर करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हो शेयरिंग एनर्जीज आ रही है, कार्ड्स आप देख सकते हो, मैं आपको कार्ड भी इसीलिए दिखा देती हूँ। जो एनर्जीज आ रही है वो ये आ रही है कि पर्सन जो है वो खुद आपके पास आएंगे, उनकी तरफ से आपके लिए कोई मैसेज, कॉल या कोई भी ऐसी चीज़, या फिर हो सकता है कि अपने फ्रेंड्स के ज़रिए, रिलेटिव्स के ज़रिए या फिर किसी और के ज़रिए वो मैसेज को भेजें, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एनर्जीज ऐसी भी आ रही है कि उन्होंने आपको ब्लॉक किया हुआ है एंड कहीं ना कहीं थोड़ा सा उनको ये फील भी हो रहा है वो कि मतलब उन्होंने सडनली जब कोई चीज़ बिगाड़ देता है ना तो ख़ुद को महसूस होने लगता है कि हाँ भाई मैंने गलत किया, तो हिम्मत नहीं पड़ती है। तो ये चीज़ भी मुझे यहाँ पर पार्टनर की दिख रही है कि उनको ऐसा लग रहा है कि मतलब फीलिंग्स जो है ना उनको बैड आ रही है, क्योंकि उनको अब आपका साथ तो देना ही है एंड बहुत ज़्यादा जैसे मैं देख रही हूँ ना भार ये भी महसूस कर रहे हैं कि मतलब उन्होंने गलत किया।
अभी क्या हो रहा है कि शेयर शेयरिंग एनर्जीज आ रही है, जो कि यहाँ पर ये बता रही है कि अब वो मन ही मन जो है वो प्रण ले रहे हैं, मन ही मन जो है स्टेप ले रहे हैं, सोच रहे हैं इस चीज़ को कि भाई अब दोबारा से मुझे उसी रिलेशन में जाना है और अपने पार्टनर के साथ सब कुछ सारी बातें शेयर करनी है और उसको बताना है कि हाँ भाई क्यों ऐसा बीच में हो गया था या फिर जो भी चीज़ें हैं आप दोनों के बीच में, वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे। तो शेयरिंग एनर्जीज आ रही है, बहुत जल्द आपके साथ जब बात होगी तो वो आपसे हर कुछ चीज़ें शेयर करेंगे, लव शेयर करेंगे आपके साथ। हमेशा मुझे दिखाई दे रहा है ऐसी एनर्जीज आ रही है कि हमेशा आपके साथ रहने का वादा भी जो है वो यहाँ पर मुझे दिख रहा है लेंगे। कोई कमिटमेंट आपका मैरिज से रिलेटेड था अगर, तो उसको भी यहाँ पर पूरा करेंगे। तो मैं और कार्ड्स देख लेती हूँ। मैं यहाँ पर आ, उनकी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मैं ये भी देख रही हूँ कि कहीं ना कहीं आप आपके साथ सॉरी बोलेंगे आपके पर्सन, क्योंकि मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि वो अचानक शांत हो गई या फिर अचानक आपकी ज़िंदगी से, आपके लाइफ से दूर चले गए, अचानक ही मतलब वो आपके लाइफ से जो है वो चले गए, ब्लॉक कर दिया, सडनली ही ऐसे चेंजेस आ गए, ठीक है, जिसमें उनको पता था कि मतलब ये चीज़ें गलत हैं उनकी तरफ से, क्योंकि गिल्ट है ना, तो गिल्ट गिल्ट तो है तभी ना, तभी सारी चीज़ें पता है ना, इसीलिए तो गिल्ट है ना। तो अभी फोकस करेंगे वो उन सब चीज़ों पर जो जो चीज़ें बिगड़ी हैं उनसे, लाइक रिलेशन बिगड़ा है, मैरिड लाइफ डिस्टर्ब हुई है, ठीक है, या फिर आप दोनों अलग अलग हो गए, या फिर अच्छा खासा मैरिड हो रही थी वो चीज़ अलग हो गई, या फिर आप अलग अलग जगह पर मैरिड पार्टनर हैं, ठीक है, राइट। लेकिन उसके बाद भी कहीं ना कहीं आप लोग ईश्वर की कृपा से मिले या जैसे भी मिले, लेकिन आज आप अलग अलग हो गए, क्योंकि आप यहाँ पर मैं एनर्जीज आपकी देख रही हूँ डियर गाइस कि आपने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए और अभी भी शायद आप एफर्ट्स कर ही रहे हो और आप रेडी हो कि भाई कुछ भी हो जाए ये आपकी ज़िंदगी में लौट आए। मैं यहाँ पर देख रही हूँ आपका, आप आपकी एनर्जीज में देख रही हूँ कि आप रात रात भर सो नहीं पाते हो। यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसके अकॉर्डिंग रात रात भर आप जागते रहते हो और टेंशन स्ट्रेस लेते रहते हो, पुरानी बातों को बहुत ज़्यादा सोचते हो, क्या होगा फ्यूचर में उसके बारे में सोचते रहते हो। मुझे दिख रहा है कि आ, इस टाइम पर आ, बहुत से लोग ऐसा ये भी हो सकता है कुछ दान कर रहे हों या फिर कुछ ऐसी चीज़ें भी मुझे दिख रही हैं कि आपको दान करना भी चाहिए यहाँ पर इस टाइम पर। एंड बहुत सारी चीज़ें शायद आपने बहुत कोशिश की उनसे मिलने की, उनसे बात करने की, मुझे दिखाई दे रहा है वो भी मुझे लग रहा है कि उन्होंने बात नहीं की, आपको अपने रिलेशन से प्रॉपर तरीके से निकाल दिया। और I think एक चीज़ मुझे आपकी और दिखाई दे रही है, वो दिखाई दे रही है कि आप अपने करियर पर फोकस नहीं कर पा रहे हो, जिसकी वजह से आपको मे बी फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो सकता है कि इस टाइम पर हो रही हो, ठीक है। आपकी जो एनर्जीज आ रही है उसके अकॉर्डिंग डियर गाइज मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपकी या तो मैरिड लाइफ डिस्टर्ब हो गई है आपके पार्टनर के साथ थी, या फिर आप मैरिड करने वाले थे, या फिर आपका रिलेशन एक मैरिड कपल की तरह था, ठीक है। क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आप मैरिड ही हो या मैरिड करने जा ही रहे हो, लेकिन यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है उसके अकॉर्डिंग आपका जो रिलेशन था वो एक मैरिड कपल की तरह था, पूरी तरीके से उसमें एक प्यार था, एक मोहब्बत थी, एक दूसरे को पूरी तरीके से एक दूसरे की केयर था और सारी चीज़ें वही जो एक हैप्पी एनर्जीज़ के लिए ज़रूरी होती हैं, मतलब हैप्पी थे आप, लाइक राइट। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आपके पार्टनर की जो एनर्जीज़ आ रही है, आपके पर्सन जो है वो सोशल मीडिया पर आपको बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, मैं इस चीज़ को देख रही हूँ। या ये भी हो सकता है कि आ, कोई फ्रेंड सर्कल में या फिर किसी रिलेटिव से आपके बारे में जानना चाहते हैं कि आप कहीं उनको भूल तो नहीं गए, कहीं ऐसा तो नहीं कि आप किसी और के साथ आगे लाइफ में बढ़ गए हों। तो ये भी एनर्जीज आ रही है कि इस चीज़ में भी बहुत ज़्यादा उनको लग रहा है कि मतलब उन्होंने आपके साथ ऐसा किया तो कहीं ऐसा ना हो कि आप उनको भूल गए हो या फिर आप उनकी लाइफ में लाइफ से चले गए हो इस टाइम पर। तो इसलिए बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर आपको देखते हैं, मैं देख रही हूँ छुप छुप कर आपको देखते हैं, सामने से तो ब्लॉक किया है लेकिन पीछे से आपके ऊपर नज़र रखते हैं बहुत ज़्यादा, ये चीज़ मैं देख रही हूँ। एंड दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं ये देख रही हूँ कि बहुत जल्द ऐसी सिचुएशन आने वाली है कि वो जो उनकी खामोशी है वो खामोशी उनकी टूट जाएगी, ठीक है, क्योंकि खामोशी टूटेगी तभी जाके सारी चीज़ें आप दोनों के बीच में ठीक होंगी। मैं यहाँ पर एक कार्ड और लेना चाहूँगी आप लोगों के लिए कि भाई इस रिश्ते का मतलब आप दोनों के बीच में जब खामोशी टूटेगी तो क्या चेंजेस आएंगे। ओके, अंडरस्टैंडिंग, बहुत वेरी नाइस, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है, सबसे पहले चीज़ तो मेरे को यहाँ पर दिख रही है कुछ गाइडेंस की कमी दिखाई दे रही है। गाइडेंस का कार्ड आया इसलिए मैं इस चीज़ को बोल रही हूँ कि आपके रिलेशन को एक राइट गाइडेंस की ज़रूरत थी। I think कुछ चीज़ें डिस्टर्ब हो गई, जो गाइडेंस मिली भी आप दोनों के रिलेशन को वो गाइडेंस गलत मिली, राइट। क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि जो थर्ड पर्सन थी, अगर थर्ड पार्टी में कोई फैमिली थे या फिर आपकी तरफ से था, कोई भी था, तो गाइडेंस भी गलत थी जिसकी वजह से भी चीज़ें डिस्टर्ब हुई। तो अभी एक नीड है एक न्यू गाइडेंस की, ज़रूरत है एक गाइडेंस की, क्योंकि I think मुझे लग रहा है कि एक राइट गाइडेंस से आप लोगों के रिलेशन में सुधार होगा। कोई भी चीज़ अगर ख़राब हो रही है, डिस्टर्ब हो रही है, तो अगर सही तरीके से उसको एक सही रास्ता दिखाया जाए तो वो टूटने से, गिरने से, ख़राब होने से बच जाती है, है ना। तो ये चीज़ को मैं देख रही हूँ, तो ये ये चीज़ है। दूसरी चीज़ यहाँ पर मेरे को दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में जब रिलेशन दोबारा से जुड़ेगा तो अंडरस्टैंडिंग आपकी बड़ी अच्छी होगी। जो चीज़ मैं देख रही हूँ उस चीज़ को बता रही हूँ, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होगी, क्योंकि I think आपका पर्सन भी जो है ना वो इतने दिन की दूरियों में एक चीज़ तो अच्छे से समझ गया है कि भाई आप लोगों के जो दूरियां हैं वो उसको बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर देती हैं। वो मेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं आपके पर्सन और बहुत ज़्यादा उनको परेशानी होती है, अलोन फील करते हैं। एंड यही कंडीशन मुझे लग रहा है ज़्यादातर आपकी भी दिखाई दे रही है, क्योंकि आपके पार्टनर की जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर ये आ रही है कि पहले बहुत ज़्यादा आपका रिलेशन अच्छा था, लेकिन बीच में जो चीज़ें हो गई आप दोनों के बीच में बहुत डिस्टर्ब हो गई। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन भी इसमें इंक्लूड है, हो सकता है हो। और ऑन ऑफ ऑन ऑफ कई बार हुआ है, ये भी मैं देख रही हूँ कई बार ऐसा हुआ है कि ऑन ऑफ ऑन ऑफ हुआ है, लेकिन इस बार ऐसा साइलेंट एनर्जीज आ रही है, जबकि आपका पर्सन आपको जानता है और कहीं ना कहीं वो आपसे अवेयर है इस टाइम पर कि आप इस टाइम पर बहुत ज़्यादा उसको याद कर रहे हो, मिस कर रहे हो, तभी एनर्जीज यहाँ पर चेंज हुई है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अब दोबारा से आपके पास इसलिए और आना चाह रहा है क्योंकि वो ये समझ रहा है कि आप उसको बहुत ज़्यादा दिल से बाय दिल से लव करते हो और बहुत ज़्यादा मतलब ज़रूरत है एक दूसरे की आपको, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे को टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी नज़र आ रहे हैं एंड जेमिनाई, लिब्रा एंड कर्क राशि, स्कॉर्पियो एंड लिब्रा। ओके, यहाँ पर ये राशियाँ मेरे को नज़र आ रही है कि इस राशि का पर्सन है अगर आपका, मैंने सारी राशियाँ जो जो थी मैंने बता दी हैं आपको। अगर ये पार्टनर आपके हैं तो कहीं ना कहीं ये कमबैक हो रहे हैं। ये जो चुप्पी इनके सा, साथ के बैठे हुए हैं, साइलेंट है, साइलेंस है इस टाइम पर, तो साइलेंस एनर्जी जो है वो यहाँ पर मेरे को दोबारा से रीयूनियन में कन्वर्ट होती हुई दिखाई दे रही है। मतलब साइलेंस एनर्जीज पर ब्रेक लगेगा एंड वो आपसे आपको अनब्लॉक करेंगे एंड आपसे बात करेंगे। यहाँ पर द वर्ल्ड का कार्ड है, तो कार्ड की एनर्जीज तो बहुत अच्छी है। आई थिंक रीयूनियन हो जाना चाहिए जहाँ तक मैं देख रही हूँ, क्योंकि अब वो चाहते हैं रीयूनियन, है ना, आपका पर्सन अब खुद चाहते हैं आपके साथ रीयूनियन। तो dear guys, I hope so connect किया होगा मेरी tarot card reading. जो नंबर अगर आपको मुझसे बात करनी है तो सिर्फ मैसेज करें। देखिए नंबर वीडियो में आगे और पीछे दोनों जगह आ रहा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर है, कमेंट बॉक्स में मैं कोई भी नंबर नहीं देती हूँ, तो कमेंट बॉक्स के मैसेजों से सावधान रहें, ठीक है। मेरा नंबर वीडियो से मिल जाएगा आपको एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे कृष्णा बिल्कुल भी मत लिखना भूलिएगा एंड टेक केयर।